नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार विधानसभा में इस बात की चर्चा चारों तरफ है, खास करके पूरे मीडिया में बिहार से लेकर दिल्ली तक इस बात की चर्चा है कि विपक्ष के तीन विधायकों को तोड़कर cm nitish ने बिहार विधानसभा में बहुमत साबित कर दी। हालांकि इस बात की चर्चा कहीं नहीं कि सत्ता पक्ष के पांच विधायक इस दौरान गायब रहे और बिहार विधानसभा के अध्यक्ष के खिलाफ लाए गए प्रस्ताव पर नो मोशन कॉन्फिडेंस पर उन्होंने वोटिंग तक नहीं की, वे गायब रहे। कहा जा रहा है कि ये tejashwi yadav के लिए बड़ी जीत है और cm nitish ही नहीं pm modi और amit shah के लिए बड़ी हार, उनके लिए एक बड़ा संदेश भी कि एक चौंतीस साल का युवक आपको घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। हेमंत जी, कैसे देखते हैं आप?
योगेश जी, एक कहावत है कि जो जीता वही सिकंदर। तो नीतीश जी की सरकार ने विश्वास मत हासिल कर लिया है। अध्यक्ष के चुनाव में भी वो कामयाब रहे और अध्यक्ष को हटाया गया। तो चर्चा इसी बात की हो रही है कि नीतीश जी ने अब विश्वास का मत हासिल कर लिया, सरकार उनकी जो है स्थिर रह गई। लेकिन सवाल ये है कि जो बरस ये है कि उनके पक्ष के, यानी कि bjp और जेडीयू पक्ष के पांच-पांच विधायक सदन से गायब रहे। उनकी एंट्री तब हुई जब अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पारित हो गया, मतदान हो, संपन्न हो गया, उसके बाद ये लोग वहां आए। तो ये क्या संकेत देता है? यह संकेत इस बात का है कि जब देश में कहा जा रहा है कि नरेंद्र मोदी जी का, amit shah का, bjp का, आरएसएस का डंका बज रहा है, ऐसी स्थिति में bjp और जेडीयू का जो गठ गठजोड़, एक नया गठजोड़ फिर से बना है, उस गठजोड़ के पांच-पांच विधायक अगर आ, सदन में नहीं आते हैं तो वो अपनी नाराज़गी सार्वजनिक करते हैं, और जिनके बारे में पहले से चर्चा थी कि ये लोग आ, आ, सरकार के साथ नहीं रहेंगे। और संकट ये था कि इनके न रहने से अध्यक्ष के खिलाफ जो अविश्वास प्रस्ताव आया हुआ था, उस अविश्वास प्रस्ताव के गिर जाने का संकट था, और अविश्वास प्रस्ताव अगर गिरता तो सरकार संकट में पड़ जाती और सरकार चली जाती। तो ये ये जो लोग हैं, जो जिसमें मैं नाम गिनाता हूं कि रश्मि वर्मा जो bjp के विधायक हैं, भागीरथी देवी जो bjp के विधायक हैं, उसके बाद मिश्री लाल यादव जो bjp के विधायक हैं, संजीव सिंह जो जेडीयू के विधायक हैं, दिलीप राय जो जेडीयू के विधायक हैं, ये लोग नहीं आ, नहीं आए उसमें। अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर जब चर्चा चल रही थी उस दौरान ये नहीं आए।
धीरे धीरे वो लोग आना शुरू हुए। जब सरकार के का विश्वास मत का प्रस्ताव आया तब ये लोग आए, क्योंकि जब मुझे लगता है कि जब ये स्पष्ट हो गया कि अब सरकार बच जाएगी तो ये लोग धीरे धीरे आ गए। उसमें भी दिलीप राय अंत तक नहीं आए। तो दिलीप राय के बारे में माना जा रहा है कि वो अब जेडीयू के साथ नहीं रहेंगे और उनको लोकसभा चुनाव का टिकट rjd से मिलेगा। लेकिन ये जो संकेत है कि ये लोग नहीं आए, जिनके नाम मैंने गिना है, ये ये लोग bjp के लिए और जेडी जेडीयू के लिए, अब उसमें संजीव के लिए एक तरह से वो खतरा है।
जी जी
और दूसरी बात यह है कि संजीव सिंह को के बारे में है कि उनको बिहार झारखंड की सीमा से वहाँ एक तरह से उनको चारों तरफ से घेर करके उनको लाया गया।
उठा कर लाया गया।
पूरा प्रशासन, डीएम, एसपी और पूरा पुलिस बल लगा करके वो उनको वहाँ से उस सीम, उस सीमा पर से उनको उठा करके लाया गया, क्योंकि उनका ट्रेस नहीं मिल रहा था और ये लगातार वो अपने लोकेशन के बारे में अलग अलग किस्म की जानकारियाँ दे रहे थे। कभी कह रहे थे कि मैं गोवा में हूँ तो मैं मुंबई में हूँ, लेकिन सरकार ने सर्विलांस एक तरह से खोला और उनको अपने रडार पर लिया तो उनका लोकेशन जो मिला तो उसके बाद पता चला कि वो बिहार से बाहर निकलने की तैयारी में हैं, तो उनको घेर करके लाया गया। तो ये जो नौबत आई है ये क्या दिखाता है? यह दिखाता है कि इस इस नए गठजोड़ में, जेडीयू और bjp के गठजोड़ में सब कुछ ठीक ठाक नहीं है और ये सरकार के लिए संकट का सबब बने, बना रहेगा।
जी जी
दूसरी बात कि जो यह जो सरकार है, यह सरकार, इस सरकार में एक चीज़ रेखांकित करने वाली बात है कि nitish kumar का वह बोलबाला, वह इकबाल अब उस तरह का नहीं है जो पहले हुआ करता था। nitish kumar के सामने उन कोई व्यक्ति जल्दी उनसे आंख मिलाने की या उनके सामने कहिए कि मुंह लड़ाने की हिम्मत लोग नहीं करते थे। लेकिन आज की तारीख में ये देखा जा रहा है कि nitish kumar से सवाल पूछा जाता है, पत्रकार nitish kumar से सवाल पूछते हैं और जवाब उनके अगल-बगल खड़े लोग जिनके नाम गिनाए जाते हैं कि जो तीन, दो तीन जो मंत्री हैं उसमें एक खास जो है उनके साथ लगातार घूमते रहते हैं, वो जवाब देने लगते हैं। ऐसी नौबत हमने nitish kumar के साथ कभी नहीं देखी कि उन सवाल, सवाल उनसे पूछा जाए और जवाब कोई दूसरा आदमी दे जिनकी, जिनके बारे में तरह-तरह की चर्चाएं चल।
मतलब जिनकी जुबान नहीं खुलती थी कभी, वो अपनी जुबान खोल रहे हैं और जुबान खोलने वाले को सजाए आउट करते थे nitish kumar, लेकिन आज उनके इर्द गिर्द घूम रहे हैं, तो ये भी एक बड़ी बात है।
जी जी, तो ये दिखाता है कि nitish kumar आज की तारीख में कमज़ोर हैं। तो कमज़ोर nitish kumar के साथ bjp का जो बर्ताव होगा वो पहले वाला नहीं होगा। अब bjp अपने कंडीशन पर, अपनी शर्तों पर सरकार को चलाना चाहेगी, झुकाना चाहेगी। ये जो सोशल मीडिया में जो ये चर्चा चल रही है कि सम्राट चौधरी ने दिल्ली में पार्टी के लोगों के बीच की बैठक में कहा कि nitish kumar को अभी और झुकाना है, तो इसका मतलब क्या है कि nitish kumar जो झुके हुए हैं उनको और झुकाना है, यानी कि हमारे सामने जो नतमस्तक हैं तो उनको और झुकाना है। तो ये एक तरह से इस सरकार का आ, के, के सामने जो संकट है कि nitish kumar का इकबाल और बोलबाला पहले की तरह नहीं है और अभी जो कुछ आगे जो होगा उसमें nitish kumar बिल्कुल बहुत अधिक दबाव में रहेंगे और उनके नेतृत्व को चुनौती मिलती रहेगी। उनके कामकाज में bjp का पूरा हस्तक्षेप रहेगा। अभी आपने देखा होगा कि नौकरियों के सवाल पर जो सम्राट चौधरी ने जो ट्वीट किया तो उसमें उन्होंने कहा कि हमने हमारी हमने सहमति दे दी है। ऐसा कभी नहीं होता है। मुख्यमंत्री की सहमति होती है, उप मुख्यमंत्री की कोई सहमति उसमें नहीं होती है। वो सवाल वो जो नौकरी देने का मसला था जिस जिसको जिसको लेकर के जो रिक्तियां सामने आई है, जो चिट्ठी सामने आई है सरकार की, जिसमें पैंतीस हज़ार नौकरियों का सवाल है, तो उसको लेकर के सम्राट चौधरी ने ट्वीट किया कि ये हमने सहमति दे दी है, इस ये पद भरने के लिए जो जो खाली पद है उनको भरा जाए।
हेमंत जी, यहाँ एक बात और है कि जिस तरह से cm nitish की कार्यशैली रही है, अगर वही पुराने ढर्रे वाली कार्यशैली रही तो जो जेडीयू है उसमें विद्रोह का आग और भभकेगा।
बिल्कुल, वो तो उसका तो नज़ारा सामने दिख गया ना। मैं जो कह रहा हूँ कि जो पांच लोग नहीं आए वो bjp से भी और जेडीयू में भी असंतोष काफ़ी है और ये असंतोष जो है इसलिए अभी उस पर पर्दा पड़ गया क्योंकि सरकार बच गई, अध्यक्ष हटा दिए गए और तीन विधायक rjd के इन लोगों ने तोड़ करके अपने साथ मिला लिया। ये नौबत इसलिए आई कि इनको लग रहा था कि हम संकट में हैं और इस संकट को आ, टालने में ये कामयाब रहे, उनके तीन विधायक तोड़ लिए। लेकिन इनको अब आ, एक तरह से आत्म परीक्षा करनी पड़ेगी कि हमारे भीतर जो असंतोष पल रहा है उसको कैसे टैकल किया जाए, उसको कैसे ठीक किया जाए, क्योंकि यह असंतोष आगे और बढ़ेगा, मुझे इस बात का संदेह दिखाई दे रहा है।
मतलब जो cm nitish ने आज बिहार विधानसभा में बहुमत हासिल किया है उसका भविष्य बहुत छोटा हो तो इसमें कोई संदेह की बात नहीं।
आ, ये मैं उसके भविष्य को लेकर के कहना बहुत कोई मतलब उसका कोई मतलब नहीं है। मतलब ये है कि सरकार बहुत स्मूथली चलेगी, इसकी आशंका मुझे दिखाई दे रही है, क्योंकि सरकार nitish kumar पर तरह तरह का दबाव होगा। दो दो उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं और ऐसे लोग हैं उप मुख्यमंत्री जो nitish kumar के कटु आलोचक रहे हैं, सम्राट चौधरी हों, विजय सिन्हा हो, और खुद विजय सिन्हा और सम्राट चौधरी में बहुत आंतरिक क्लेश होता रहा है। तो ये एक तरह से अंतर विरोधों का एक समुच्चय है, अंतर विरोधों की एकजुटता है। तो अंतर विरोधों की जो एकजुटता होती है उसमें टूटने की गुंजाइश बनी रहती है।
अंतर
तो ये आगे आने वाले समय में सरकार की सेहत बहुत अच्छी दिखेगी, ऐसा मुझे नहीं लग रहा है।
जी जी जी। rjd की बात करें तो rjd के बारे में भी पूरे मीडिया में इस बात की चर्चा कि rjd ने सांप पाल रखे थे, कोई विधायक पाल नहीं रखे थे।
देखिए, राजनीति में इस तरह के फेर बदल उलट पुलट होता रहता है और प्रतिबद्धताएं जो है वो एक दिन में नहीं पैदा होती है। प्रतिबद्धताओं के लिए एक पूरा पॉलिटिकल प्रोसेस में जो आगे आता है उसकी वह वह जो प्रतिबद्धता होती है वह, और दूसरा जब आप ऐसे ही राजनीति में आजकल जो एंट्री हो रही है उसमें निश्चित रूप से इस तरह की प्रतिबद्धताओं का कोई मतलब नहीं रह गया है। लोग अपने माता-पिता के बचाव में, लोग अपने धन संपत्ति के बचाव में पाला बदलते रहते हैं। तो जिन लोगों ने बदला है उसके बारे में तो ये कहा ही जा रहा है कि चेतन आनंद ने इसलिए पाला बदला कि उनको लग रहा है कि हमारे पिता को जेल जाना पड़ सकता है दोबारे, तो इसलिए उनके बचाव के लिए कुछ उपाय किया जाए। इस उपाय में उन्होंने पाला बदल लिया।
लेकिन कितना जी जी।
नीलम नीलम देवी के बारे में कहा जा रहा है कि वो इसलिए पाला बदल के आई हैं कि उनको पति, उनको अपने पति अनंत सिंह को जेल से निकलवाना है। प्रहलाद यादव को है कि उनको लग रहा है कि वहाँ जहाँ से जीत करके आते हैं, मुंगेर संसदीय क्षेत्र का वो विधानसभा क्षेत्र है जहाँ से जीतते हैं, वहाँ अगर उस समीकरण में अगर वो नहीं रहेंगे तो उनके लिए मुश्किल होगी वहाँ पर जीतना।
बिल्कुल, तो मिला जुला के ये कहा जा रहा है कि जो cm nitish की मौजूदा सरकार है, bjp और जेडीयू की, ये सरकार अपने अंतर विरोधों की वजह से बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगी और इसका पतन हो जाएगा।